Vardhmaan Mahaveer खुला विश्वविद्यालय कोटा की तरफ से ऑनलाइन असाइनमेंट की फैसिलिटीज स्टार्ट कर दी गई है। उसके बाद लगातार स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे थे कि सर ऑनलाइन असाइनमेंट किस किस को सबमिट करना है, क्या डेट का सिस्टम रहने वाला है, कैसे तैयार करना है, कैसे डाउनलोड करना है, कैसे अपलोड करना है। ऑनलाइन असाइनमेंट संबंधी कंप्लीटली इस शॉर्ट ब्रीफ वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। इस वीडियो को वॉच करने के बाद ऑनलाइन असाइनमेंट संबंधी आपकी जितनी भी शंकाएं हैं उन सभी का समाधान हो जाएगा। उसके बाद अगर आपके कुछ कमेंट्स में और कुछ प्रॉब्लम्स आएगी सीरियसली तो मैं श्योर इसका भी वीडियो बनाकर आपको सोल्यूशन दूंगा। बाकी इस ब्रीफ वीडियो में आपको कंप्लीट ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिशन संबंधी सारी इश्यूज हैं उन सबको क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगा। नमस्कार दोस्तों, Education job helpline की एक और हेल्पफुल और लेटेस्ट इंफॉर्मेशन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो साथियों, विश्वविद्यालय की तरफ से 1 सितंबर से ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिशन की सुविधा स्टूडेंट्स को दे दी गई है। तो इस तकनीकी युग में बहुत अच्छी फैसिलिटीज है। वहाँ पर ऑफलाइन असाइनमेंट में बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स थी, मार्क्स जो अपडेशन होना, यहाँ पर मैसेजेस वगैरह नहीं आना, पोर्टल पर अपडेट नहीं होना, तो इन सारी प्रॉब्लम्स का एक ही मात्र सोल्यूशन यहाँ पर कंप्लीटली ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिशन कर दिया गया है। हालांकि इसमें बहुत कुछ जो आपको अभी प्रॉब्लम्स फील हो सकती हैं, लेकिन विश्वविद्यालय लगातार नवाचारों की ओर प्रयासरत है। तो यहाँ पर विश्वविद्यालय इसमें जो भी स्टूडेंट्स की तरफ से रिव्यू जाएंगे उसके बाद लगातार इसमें काफ़ी चेंजिंग करेगा और इसमें बहुत एक टाइम ऐसा भी रहेगा कि ऑनलाइन असाइनमेंट में आपको कहीं कोई प्रॉब्लम्स नहीं देखने को मिलेगी और काफ़ी सब कुछ काम स्मूथली हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिशन पोर्टल की बात करें तो Vmou की होम वेबसाइट पर आपको ऑनलाइन असाइनमेंट अपलोड डाउनलोड का जो ऑप्शन है वहाँ पर यह भी स्लाइड भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। उसके साथ ही आप यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो सबसे ऊपर आपको ऑनलाइन असाइनमेंट मिलेगा एडमिशन इंक्वायरी के नीचे। तो वहाँ पर इसके ऊपर जैसे टैप करेंगे तो आप यहाँ पर ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिशन पर आ जाएंगे। यहाँ पर से आपको साइन इन करना होगा, फिर आप ऑनलाइन असाइनमेंट की प्रोसेस स्टार्ट कर पाएंगे। तो यहाँ पर ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिशन संबंधित जितने भी प्रॉब्लम्स है उसके लिए आपको यहाँ पर हेल्पलाइन नंबर भी उपलब्ध करवाए गए हैं। कॉन्टैक्ट पर यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे 2 मोबाइल नंबर और यहाँ पर ईमेल आईडी भी आपको दी गई है। तो ऑनलाइन असाइनमेंट संबंधी कुछ प्रॉब्लम्स है तो आप इसकी हेल्प जो इस ईमेल आईडी की हेल्प ले सकते हैं। काफ़ी आपके जो प्रॉब्लम्स है उसका सोल्यूशन आपको यहाँ पर मिलेगा। तो सबसे पहले हम ऑनलाइन असाइनमेंट पोर्टल को लॉगिन करने से पहले हम बात करते हैं ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिशन किन किन को करवाना है। तो साथियों, यहाँ पर जिनके भी जनवरी 2021 से जनवरी 2021 में जिनका एडमिशन है और जुलाई 2021 में अभी जिन्होंने लेटेस्ट एडमिशन लिया है उन सबके असाइनमेंट है वो साथियों ऑनलाइन मोड में ही जमा होंगे, आपको ऑफलाइन का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो इसलिए आपको ऑनलाइन असाइनमेंट जो मैं अभी बताने वाला हूँ इसी प्रोसेस से आपको अपने असाइनमेंट है वो सबमिट करने होंगे, क्योंकि जनवरी 2021 वालों की जो डेट है 15 नवंबर वो बहुत बहुत जल्द आने वाली है, क्योंकि अब जैसे ही आप ये मानते हैं सितंबर चला चुका है, अब तो अक्टूबर ही बचा है बीच में। तो आपको जो जनवरी 2021 वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं तो उन सबको ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिशन करना होगा। तो ये वीडियो प्रॉपर अच्छे से वॉच कीजिएगा। और बाकी जितने भी एडमिशन हैं साथियों जुलाई 2020 से पहले वालों को अभी तो 30 सितंबर तक डेट दे दी गई थी, लेकिन वो भी अब जा चुकी है। तो अब आपको भी ऑनलाइन असाइनमेंट ही सबमिशन करने होंगे जुलाई 2020 वाले स्टूडेंट्स के भी, जिनके ऑफलाइन सबमिट नहीं हो पाए उनके। और बाकी जुलाई 2020 से पहले का अगर आपका कोर्स का एडमिशन है और आपकी अभी कोर्स की अधिकतम अवधि शेष है तो साथियों आपको भी यहाँ पर ऑनलाइन ऑफलाइन ही असाइनमेंट सबमिशन का मौका मिलेगा। आपके कोर्स की अधिकतम अवधि शेष है वहां तक। यहाँ पर इस लाइन में ये सारी बातें क्लियर कर दी गई हैं विश्वविद्यालय की तरफ से कि जुलाई 2020 से पूर्व के जो प्रवेशित विद्यार्थी हैं पूर्व की भांति अधिकतम अवधि शेष तक अपने क्षेत्रीय केंद्र पर आंतरिक गृह कार्य ऑफलाइन जमा करा सकेंगे। मतलब जुलाई 2020 से पहले का एडमिशन है और आपने असाइनमेंट अभी तक सबमिट नहीं करवाए हुए और आपके कोर्स की अधिकतम अवधि शेष है। अधिकतम अवधि पूरी होने के बाद तो आपको मौका नहीं मिलता, आपको सभी को पता ही है, डिफॉल्टर फॉर्म वगैरह सारे कुछ भी मौका नहीं मिलता। अधिकतम अवधि शेष है तब तक आप अपने असाइनमेंट ऑफलाइन ही जमा करेंगे। तो जुलाई 2020 से पहले के और बाकी उनके बाद वालों के सभी के ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिशन होगा। कुल मिलाकर राउंड फिगर बात यही है। तो जिनके भी यहाँ पर साथियों यहाँ पर आपके जो जनवरी 2021 के एडमिशन हैं उनके सबके, और यहाँ पर जो पोर्टल लॉगिन में जो प्रॉब्लम्स आ रही है उसकी मैं अगर बात करूँ, जनवरी 2021 में जिनके एडमिशन है उनके पोर्टल लॉगिन अभी स्मूथली हो रहा है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो आप लॉगिन में कुछ टेक्निकल एरर कर रहे हो इसीलिए आपकी प्रॉब्लम आ रही है, तो वो मैं सारी आपकी बातें क्लियर करूंगा। बाकी जुलाई वालों के साथ यहाँ पर जो भी दूसरे जिनकी भी है तो वो यूनिवर्सिटी की तरफ से जैसे जैसे अपडेशन होंगे तो वो वैसे आपकी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन हो जाएगा, क्योंकि जो विश्वविद्यालय ने कहा है तो वो स्वाभाविक सी बात है, आपको भी यहाँ पर ऑनलाइन असाइनमेंट में जो लॉगिन है वो भी आपकी प्रॉब्लम्स भी दूर हो जाएगी। तो जनवरी 2021 में जिनका भी एडमिशन है यहाँ पर सिंपली आपको स्कॉलर नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है उसके ऊपर आपको सिंपली टैप कर देना है। जैसे ही आप टैप करेंगे यहाँ पर तो आपको अपने जो स्कॉलर नंबर है उसको कंप्लीटली टाइप कर देना है। आपको पता है यहाँ पर 6 डिजिट है। उसके बाद आप यहाँ सिंबल की लैंग्वेज में बोल लीजिए तो हाइफन बोल लीजिए, या फिर अपने शुद्ध देसी भाषा में बोले तो डैश लगा दीजिए आप। उसके बाद वापस आपको जो भी आपके स्कॉलर नंबर है वो यहाँ पर आपको एंटर कर देने हैं। उसके बाद साथियों यहाँ पर जब आप फर्स्ट बार लॉगिन कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर ये प्रॉपरली मेंशनली ध्यान रखना है कि आप जो अपने DOB है उसको आपको DDMMYY और बीच में जो ये हाइफन लगे हुए इसी फॉर्मेट में आपको एंटर करना होगा। अगर आपकी मान लो डेट ऑफ बर्थ है, मान लो 15/7 जैसे है मान लो आपकी, तो यहाँ पर आपको जैसे 15 तो फिर आपको यहाँ पर हाइफन लगाना है, फिर 15 07 है जुलाई है तो आपको 07 लिखना होगा। ऐसे सिंगल 7 लिख देंगे और 0 नहीं लगाएंगे तो भी आपका काम नहीं चलेगा। उसके बाद आप जैसे 2000 है, 2001 है, 1992 है, जो भी है लिख सकते हैं। मान लो यहाँ पर आपकी 6 तारीख में 6 है तो आपको यहाँ पर 06 लिखना होगा। और उसके बाद 05 है, मई 5 का महीना है तो आप सिंगल 5 नहीं लिखेंगे, 0 आगे लगाएंगे, फिर हाइफन लगाएंगे, फिर 1997 या जो भी है तो उसके अकॉर्डिंग इस फॉर्मेट में आप अपने स्कॉलर नंबर भी प्रॉपर हाइफन के साथ इंटर करेंगे, बीच में जो ये लगाना हाइफन वो, और यहाँ पर DDM जो DOB है आपकी वो भी आप प्रॉपर इंटर करके फिर साइन इन पर क्लिक करेंगे तो आपको इनवैलिड वाली जो प्रॉब्लम है वो आपको नहीं देखने को मिलेगी। इन बातों का आपको ध्यान रखना है। फिर भी अगर आपके लॉगिन में कुछ इश्यूज है तो आप यहाँ पर जो ईमेल आईडी और कॉन्टैक्ट वाला जो ये दे रखा है इनका लाभ ले सकते हैं, इनसे आप डिस्कशन कर सकते हैं, तो वहाँ से भी आपको कंप्लीट अच्छी जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो मिल जाएगी। बाकी जनवरी 2021 वालों के कहीं कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लॉगिन में ईजिली लॉगिन हो जाएगा। बस आपको ये जो मैंने बातें बताई है इसका ध्यान रखना है। फर्स्ट टाइम आप जैसे ही पोर्टल पर जाएंगे वहां पर लॉगिन करेंगे तो जैसे ही आपने अपने DOB enter की, आपने अपना स्कॉलर एंटर किया, DOB किया, साइन इन कर देंगे, जैसे फिर वहां पर सीधा आपको जो आपने फॉर्म भरते टाइम जो आपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी फिल की थी वहां पर आपको एक OTP मिलेगा, तो उस OTP को आपको यहाँ पर इंटर करना होगा, फिर आपको यहाँ पर वेरीफाई पर क्लिक करना होगा। ये फर्स्ट टाइम की जो प्रोसेस है उसी में होगा, उसके बाद आपको ये बार बार आपको ये नहीं करना होगा। तो फर्स्ट टाइम लॉगिन करेंगे तो फिर आपको यहाँ पर इस प्रकार से OTP देखने को मिलेगा। फिर आप OTP जैसे वेरीफाई पर इंटर कर देंगे तो फिर आपको चेंज पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हर बार आपको आपके जो DOB है उससे लॉगिन नहीं करना होगा। फिर आप जो पासवर्ड जो पासवर्ड आप क्रिएट करेंगे उसी पासवर्ड से आप लॉगिन करेंगे। तो आपको फिर यहाँ पर वापस अपना जो करंट पासवर्ड है, जो आपके DOB है वो इंटर कर देनी है। फिर आपको यहाँ पर अपने जो न्यू पासवर्ड है कंफर्म न्यू पासवर्ड करके फिर चेंज पासवर्ड पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आप जब आगे से जब लॉगिन करेंगे तो फिर आपने जो यहाँ पर न्यू पासवर्ड में जो एंटर किए उन्हीं पासवर्ड के साथ आप लॉगिन करेंगे और फिर आपको यहाँ पर जो पासवर्ड सक्सेसफुली चेंज का जो है पूरा आइकन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो इस प्रकार से ये आपको जो पोर्टल पर फर्स्ट टाइम लॉगिन करेंगे तो इस प्रकार की ये प्रोसेस आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद साथियों यहाँ पर आप जैसे ही लॉगिन हो जाते हैं यहाँ पर आपको जो इंस्ट्रक्शंस है वो भी आपको यहाँ पर प्रॉपरली देखने को मिल जाएंगे। तो पोर्टल पर तो इंस्ट्रक्शंस की बात करने से पहले हम जो बेसिक्स जो यहाँ पर जो बातें हैं असाइनमेंट संबंधी उन सारी बातों को हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर इस प्रकार से आपको ये पूरा आपको पॉपअप पूरा देखने को मिल जाएगा। आपका जो भी सब्जेक्ट है, जो भी कोर्स के जो भी जितने भी सब्जेक्ट कोड है जिनके आपको असाइनमेंट तैयार करने हैं उनकी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो गया। क्योंकि अब राउंड फिगर बात ये मान लीजिए कि आपको यहाँ पर जितने सब्जेक्ट के असाइनमेंट शो हो रहे हैं वो सारे आपको अपने तैयार करने हैं। जैसे ये MSc MT previous का एडमिशन है तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे 5 सब्जेक्ट के टोटली यहाँ पर असाइनमेंट शो हो रहे हैं। तो यहाँ पर आपको सिंपल यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे PDF download हो जाएगी। तो यहाँ पर हम सिंपली इसको डाउनलोड कर लेते हैं। तो जैसे ही आप यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ये PDF आपके सामने ओपन होकर आ जाएगी। तो जैसे ये PDF आ जाएगी तो फिर आपको यहाँ पर आपकी जो प्रॉपर जो होम पेज जो आपको फर्स्ट पेज आपको दिख रहा है यहाँ पर, तो उस फर्स्ट पेज में आपको जो भी साथियों जो इन्फॉर्मेशन है वो प्रॉपर चेक कर लेनी है। विथ आपको यहाँ पर ये जो तकनीकी का बिल्कुल अच्छा उपयोग किया है यूनिवर्सिटी की तरफ से, आपको बार कोड भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। फर्स्ट पेज वाले जो आपको प्रॉब्लम्स रहती थी उन सबका भी ये कंप्लीटली यहाँ पर इसमें सॉल्यूशन कर दिया गया है। तो यहाँ पर यह पूरा आपको फर्स्ट पेज जो पूरी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको program code, program name, course code, वो सारी जो आपने ऑनलाइन फॉर्म में जो भर रखी है, आपका जिस भी सब्जेक्ट का किया है वो सब्जेक्ट का नाम आपको दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो मेंशन कर दी गई इन्फॉर्मेशन के डाउनलोड की गई जो आंतरिक गृह कार्य उत्तर पुस्तिका में जितने प्रश्न दिए गए हैं विद्यार्थी केवल उन प्रश्नों का ही उपयोग करें, विद्यार्थी अपने स्तर से कोई भी प्रश्न नहीं जोड़े। तो यहाँ पर साथियों ऑनलाइन असाइनमेंट में यहाँ पर ये जो आपको यहाँ पर ये PDF मिल रही है पूरी, आपको उन्हीं पृष्ठकों पर आपको अपना वर्क है उसको पूरा करना है और उन्हीं को अपलोड करना है, ना तो कुछ एक्स्ट्रा जोड़ना है ना ही इसमें से कुछ हटाना है। इस बात को आपको ध्यान रखना है और आपको समय की हस्तलिपि में तैयार करना है। ये घोषणा पत्र आपको यहाँ पर हस्ताक्षर, अपने दिनांक और अपना प्लेस है जो भी आप वहाँ पर उसको मेंशन करेंगे और पूरा ऑनलाइन असाइनमेंट तैयार करेंगे। और फिर आपको यहाँ पर एक बात और भी यहाँ पर मोस्टली ध्यान देनी है, आपको जो हर पृष्ठ पर आपको यहाँ पर बार कोड देखने को मिलेगा ताकि एक असाइनमेंट का डबल यूज ना हो सके। विश्वविद्यालय ने सुरक्षा की दृष्टि से इसका इस्तेमाल किया, बहुत ही शानदार यहाँ पर ये जो फीचर है इसको ऐड किया गया है। तो यहाँ पर आप जैसे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर इन बार कोड के ऊपर आपको कुछ भी नहीं मेंशन, कुछ भी नहीं लिखना। बार कोड में जब आप क्वेश्चन आंसर लिख भी रहे हैं तो आपको बार कोड को ना तो आपको कुछ किसी चीज़ से इसको मैला या गंदा करना है, ना ही आपको पेन से इसके ऊपर कुछ लिखना है। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। आपको लिखने के लिए जो प्रॉपर स्पेस दिया गया है आंसर रिटर्न का, वहीं पर आपको जो अपना आंसर रिटर्न है वो करना है, ना कि आप बार कोड के ऊपर करें या फिर दूसरी जगह कुछ भी ऐसा कुछ भी नहीं करना है, क्योंकि इसमें तकनीकी का समावेश करके इसमें बार कोड समावेश किया गया। हर स्कॉलर नंबर का ये बार कोड अलग होगा, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर इसके बार कोड को कहीं कोई नुकसान ना हो, इस बात को आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कितने नंबर के असाइनमेंट है, क्या कोर्स है, आपके कोर्स का नाम, आपके जो इंटरनल असाइनमेंट है, सीजन वगैरह सारी यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। ए बी सी 3 सेक्शन मिलेंगे आपको यहाँ पर प्रॉपर। तो सेक्शन ए देख पा रहे हैं तो आपको कितने में से कितने क्वेश्चंस करने हैं, 30 वर्ड में आपको ये क्वेश्चंस लिखने हैं, वो सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर मेंशन होकर मिल जाएगी। क्वेश्चंस के नीचे आपको स्पेस मिल जाएगा, तो उसमें फिर आपको सिंपली अपने पेन से आपको जो आंसर रिटर्न कर देने हैं। और जो सेक्शन बी है यहाँ पर आपको 200 वर्ड में लिखना होगा, तो आपको इनफ स्पेस मिलेगा। 200 वर्ड के लिए आपको काफ़ी एक एक पेज का पूरा यहाँ पर आपको स्पेस दिया गया, तो इसमें आपको अपना जो आंसर रिटर्न है उसको कर लेना है। फिर कंप्लीटली इनको आंसर रिटर्न को कर लेंगे और उसके बाद आपको वापस इसमें पीडीएफ बनाकर इसको अपलोड करना होगा। तो ब्रीफली मैं सारी बातें बता रहा हूँ, बाकी मैं समय के साथ आपको कंप्लीटली जो पीडीएफ जो बने बनाए असाइनमेंट होंगे उसके थ्रू भी आपको मैं पूरी जानकारी आगे के वीडियोज़ में देने वाला हूँ। तो इस प्रकार से इसमें आपको जैसे मान लो 4 में से 2 क्वेश्चन करने हैं तो 2 क्वेश्चन आपको खाली छोड़ देने हैं। आपको जो क्वेश्चन आपको जो करने हैं, जो आपको अटेंड करने वही अटेंड करने, बाकी आपके जो क्वेश्चन है वो खाली स्पेस के साथ ही जब आप असाइनमेंट वापस अपलोड करेंगे उस समय अपलोड हो जाएंगे। ऐसा नहीं कर सकते आप कि आपके जो मर्जी आए वो पेज आपने जो आपने लिखे वही पेज आप अपलोड करें और बाकी पेज आप छोड़ दें, ऐसा नहीं करना है। आपको जो अपने क्वेश्चन अथवा में है तो आपको जो क्वेश्चन मान लो आपको दूसरा क्वेश्चन नहीं करना है, केवल तीसरा कर रहे हैं फिर चौथा कर रहे हैं, तो आपको जो क्वेश्चन आप कर रहे हैं उसी को मतलब आपको कर देना है और बाकी को खाली छोड़ देना है। और वैसा का वैसा ही आपको वहां पर जो भी है आप अपने स्कैनर की मदद से आप पीडीएफ बनाकर उसको अपलोड कर देंगे। तो ये कुछ सारी प्रोसेस है। बिल्कुल ही आपको इसमें ये बात है कि इन सारे पेजों को आपको प्रिंट निकालना होगा, उसके बाद फिर आपको इनको अपने जो आंसर हैं उनको आपको रिटर्न करना होगा और उसके बाद इनको वापस अपलोड करना होगा। तो फिर आपका ये वेबसाइट पर आपको ये काम अपना पूरा करना होगा। तो इस प्रकार से ये पूरे आपके सब्जेक्ट के असाइनमेंट हैं, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और अपलोड पर क्लिक करेंगे तो आपको अपनी पीडीएफ क्रिएट करनी है। डॉक स्कैनर ऐप जो है विश्वविद्यालय ने भी यहाँ पर ये लिंक में इंस्ट्रक्शंस में ये सारी बातें मेंशन की हैं। तो यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस में जाते हैं तो ये सारी बातें यहाँ पर क्लियर कर दी गई। तो आपको वहाँ पर सबसे पहले वो प्रिंट निकाल लोगे, प्रिंट निकाल कर फिर साफ प्रिंट निकलवा लेनी, उसके बाद आप उनको आंसर को रिटर्न कर दोगे। उसके बाद पीडीएफ फाइल आपको क्रिएट करनी होगी, तैयार करके आप उसको अपलोड करना होगी। पीडीएफ की फाइल की जो साइज है वो 4 MB से कम होनी चाहिए, ये बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। पीडीएफ साइज के काफ़ी मतलब ऐप आते हैं जो साइज रिड्यूस करने वाले, तो उनकी आप हेल्प ले सकते हैं और मैं आगे वीडियो बनाकर आपको हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन उपलब्ध करवाता रहूँगा। फिर आपको यहाँ पर जो पेज है वो ठीक से स्कैन करने हैं, आपको ये ध्यान रखना है। आपको ऊपर का बार कोड आना चाहिए, आपने जो चीज़ें लिखी है वो कंप्लीटली दिखने में होना चाहिए, विजुअल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप कहीं अंधेरे में बैठ के उसको मोबाइल से स्कैन कर रहे हैं या फिर प्रॉपर मतलब अच्छे से रीड कर सकें ऐसी परिस्थिति में होना चाहिए और अच्छे से स्कैन करना है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। केवल वेद असाइनमेंट ही अपलोड करें, जो आपने मतलब डाउनलोड किया वही करें, आप अपनी तरफ से कोई क्वेश्चन उसमें ऐड नहीं कर सकते, आप हटा नहीं सकते, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको विश्वविद्यालय ने डॉक स्कैनर ऐप भी यहाँ पर सजेस्ट किया है, या फिर जो भी ऐप जो आपको अच्छा लगता है स्कैन करने का तो वो मोबाइल से भी आप स्कैन करके पीडीएफ बना सकते हैं, बस उसकी साइज 4 MB से कम रहनी चाहिए। अपने उत्तर सावधानी से A B C जो भी है उसके अकॉर्डिंग लिखने हैं। QR code और बार कोड के आपको बिल्कुल ही कुछ भी नहीं लिखना है, ये बात आपको यहाँ पर पॉइंट नंबर 6 में भी विश्वविद्यालय ने भी मेंशन कर दी है। कृपया केवल वेद डाउनलोड असाइनमेंट अपलोड करें, अन्य पेज जो पीडीएफ में नहीं जोड़ा गया है और कुल पेज काउंट डाउनलोड के समान ही होना चाहिए। तो मतलब मैंने आपको बता दिया, जो आपको अथवा वाले जो क्वेश्चन मिल रहे हैं वो भले आप खाली छोड़ दीजिए, लेकिन खाली के खाली आपको वापस अपलोड कर देने। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आपके जो क्वेश्चन हैं उसी को आप अपलोड करें या फिर उनको छोड़ दें। तो इस प्रकार से ये पूरे आपको प्रोसेसिंग है, बहुत ही शानदार और अच्छी प्रोसेसिंग है, केवल आपको इसमें प्रिंट करवाना होगा, फिर आपको वापस आंसर लिख के फिर वापस अपलोड करना होगा। और फिर आप जैसे ही यहाँ पर असाइनमेंट अपलोड कर देंगे, हालांकि मैं अभी अपलोड नहीं कर रहा, लेकिन यहाँ पर आपको व्यू का ऑप्शन मिल जाएगा। फिर आपने जो असाइनमेंट अपलोड किया है वो फिर यहाँ से व्यू पर क्लिक करके आप व्यू कर पाएंगे, वो आपके असाइनमेंट सबमिशन का सबूत हो जाएगा एक तरीके से। बाकी यहाँ पर डाउनलोड, अपलोड और फिर व्यू का ऑप्शन आ जाएगा, जो आपने अपलोड किया वो यहाँ पर आप व्यू हो जाएगा। फिर बाकी रीमार्क है वो विश्वविद्यालय की तरफ से अलग ऑप्शन रहेगी, मान लो कुछ प्रॉब्लम्स हुई तो वो फिर वापस री अपलोड वगैरह जो भी ऑब्जेक्शन वगैरह आते हैं वो सारा ऑनलाइन सबमिशन पोर्टल चलता रहेगा। तो ये कुछ सारी बातें थी जो ऑनलाइन असाइनमेंट संबंधी मैंने आपको लगभग से जितने इश्यूज थे वो मैंने सारे क्लियर किए। अब और भी कुछ अगर आपके कुछ इश्यूज रह जाते हैं तो आप कमेंट्स कीजिएगा, मैं श्योर इसके और बेहतरीन जो कंप्लीट जानकारी के साथ और वीडियो बनाकर आपको हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूंगा। तो ऑनलाइन असाइनमेंट संबंधी लगातार अपडेट्स के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, यहाँ पर लगातार अपडेट्स आपको मिलती रहती है। हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथियों मिलेंगे और किसी नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम साथियों।